Hello everyone, मैं हूं विवेक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल pragya prabodhini. बच्चों, जिन्होंने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और एग्ज़ाम तक मेरे साथ बने रहें। कल हम लोगों ने स्टार्ट किया था cell membrane और हम लोगों ने सबसे पहले cell membrane में क्या देखा था, सेल जब बायोकेमिकल इन्वेस्टिगेशन सेल की हुई तो क्या पता चला, cell membrane जो है बनी हुई है किससे, प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट से। प्रोटीन का एवरेज अमाउंट हमने बताया था अट्ठावन टू उनसठ परसेंट, लिपिड चालीस परसेंट और कार्बोहाइड्रेट वन टू टू परसेंट। वहीं स्पेशली हमने इरिथ्रोसाइट मतलब आर बी सी की बात किया था और आर बी सी में हम लोगों ने क्या देखा था कि आर बी सी में लिपिड का अमाउंट चालीस परसेंट और प्रोटीन का अमाउंट बावन परसेंट होता है। ये बात हम लोगों ने कल कर लिया था। उसके बाद हम लोगों ने सैंडविच मॉडल पढ़ा, जहाँ इसको हम P L L P model भी बोले। पी एल एल पी कहने का मतलब है पहले जो है प्रोटीन, फिर उस नीचे प्रोटीन, ऊपर प्रोटीन, बीच में जो है लिपिड बायलेयर जो है क्या सैंडविचेड था। लिपिड बायलेयर का थिकनेस जीरो ये थर्टी फाइव एंगस्ट्रम थी और प्रोटीन ईच प्रोटीन लेयर का थिकनेस कितना था, ट्वेंटी एंगस्ट्रम था। इस हिसाब से seventy five to seven hundred angstrom के बीच में एवरेज थिकनेस cell membrane का आता है। और लिपिड बायलेयर, लिपिड को लिपिड जो मॉलिक्यूल था उसको हम एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल भी बोले थे। क्यों बोले थे? क्योंकि उसमें डबल नेचर होने, दो नेचर था, एक दो पार्ट था, एक हाइड्रोफोबिक टेल, एक हाइड्रोफिलिक हेड पार्ट था। इतनी बात हम लोगों ने किया था। लेकिन ऊपर जो दो भी दोनों मॉडल पढ़े वो फेल हो गया था। क्यों? क्योंकि वो दोनों मॉडल ये बताने में सफल नहीं हो पाया कि जो मेम्ब्रेन जो है वो क्या है, सेलेक्टिव परमिएबल है। कैसे इसमें परमिएबिलिटी मेम्ब्रेन की कैसे आती है ये बता ही नहीं पाया, इसीलिए ऊपर का जो दोनों मॉडल था वो फेल हो गया। और आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं fluid mosaic model, जो कि सेंगर और निकोलसन के द्वारा दिया गया। ठीक है, सेंगर और निकोलसन के द्वारा नाइनटीन सेवेंटी टू में दिया गया था। अभी तक का मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल है fluid mosaic model. समझ में आ रही है? अकॉर्डिंग टू this model, इस मॉडल के हिसाब से यह मॉडल क्या कहती है, प्रोटीन जो है cell membrane में जो प्रोटीन है वो फॉस्फोलिपिड लेयर में, फॉस्फोलिपिड के लेयर में मोज़ेक पैटर्न में अरेंज होती है। क्या कहती है ये मॉडल? प्रोटीन जो है अरेंज होती है फॉस्फोलिपिड के लेयर में मोज़ेक पैटर्न में। ठीक है, अकॉर्डिंग टू, देखो मैंने लिख रखा है, according to fluid mosaic model protein are arranged in phospholipid layer as mosaic pattern. समझ में आ रही है इतनी बात? चलो, इसीलिए एन सी ई आर टी इसको लिखती है protein iceberg in a sea of phospholipid. मतलब क्या है, आप लोगों ने आइसबर्ग का नाम सुना होगा। आइसबर्ग क्या होता है? समंदर में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है। उसी तरह फॉस्फो, यहाँ पे समंदर का तुलना किससे किया गया है? फॉस्फोलिपिड से। फॉस्फोलिपिड को समंदर बोला गया है और आइसबर्ग प्रोटीन को बोला गया है। अभी जब हम डायग्राम देखेंगे वहां देखेंगे। और एक नाम एन सी ई आर टी इसको लिख रही है गुलाब जामुन प्रोटीन। गुलाब जामुन किसके लिए बोला गया? प्रोटीन के लिए। और कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन of sugar, किसके कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ शुगर किसको बोला गया, फॉस्फोलिपिड को बोला गया। समझ में आ रही है? चलो ये एन सी ई आर टी की डायग्राम है जो एन सी ई आर टी ने दिखाया है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम है, इसको हम सिंपल डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, यहां देखो मैंने सिंपल डायग्राम दे रखा है। बच्चों देखो इसमें जो आपको दिख रही है, सबसे पहले लिपिड बायलेयर दिख रही है, ये देखो, सॉरी ये देखो आपको लिपिड बायलेयर दिख रही है, लिपिड दो लेयर में अरेंज्ड है। लिपिड बायलेयर में आपको देखो ये आप समंदर जो आपको दे प्रोटीन, ये आइसबर्ग प्रोटीन जो है आइसबर्ग की तरह है, यहाँ देखो आइसबर्ग की तरह समंदर में तैर रही है, ये लिपिड का समंदर है जिसमें प्रोटीन क्या हो रही है, तैर रही है, इसलिए एन सी ई आर टी ने ऐसे लिख रखा है। एन सी ई आर टी का स्टेटमेंट है तो याद तो करना है। चलो तो लिपिड बायलेयर आपको दिख रही है, लिपिड बायलेयर में प्रोटीन अरेंज है। प्रोटीन आपको दो तरह का दिख रहा है, एक जो कि मेम्ब्रेन के अंदर है, एक मेम्ब्रेन के अंदर है जिसको हम बोल देते हैं इंट्रिंसिक प्रोटीन या फिर इंटीग्रल प्रोटीन जो कि मेम्ब्रेन के अंदर है, और एक है बाहर जो पेरीफेरी मतलब मेम्ब्रेन के चारों ओर है। ये देखो पेरिफेरल प्रोटीन जिसको हम क्या बोल दिए, पेरिफेरल प्रोटीन बोल दिए। मेम्ब्रेन के अंदर जो प्रोटीन है वो भी दो तरह का आपको दिख रहा है, कुछ प्रोटीन है जो पूरा मेम्ब्रेन में है, पूरा मेम्ब्रेन में है और चैनल का फॉर्मेशन कर रहा है, जिसको हम क्या बोल दिए, पूरा मेम्ब्रेन में है तो ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन बोल दिए। चैनल का फॉर्मेशन कर रहा है तो चैनल प्रोटीन बोल दिए, टनल का फॉर्मेशन कर रहा है टनल प्रोटीन बोल दिए। समझ में आ रही है? कुछ प्रोटीन है जो पार्शियली बरीड है, जो पूरा मेम्ब्रेन नहीं, आधा मेम्ब्रेन में ही घुसी हुई है, उसको हम क्या बोल दिए, पार्शियली बरीड प्रोटीन। समझ में आ रही है? चलो अब देखो, अब जो मैं पेरिफेरल प्रोटीन है, पेरिफेरल प्रोटीन में जो आउटसाइड the cell है, देखो ये आउटसाइड the cell है, ये इनसाइड the cell है। आउटसाइड ऑफ सेल में फॉस्फो जो भी ये है पेरिफेरल प्रोटीन है, उसके साथ कार्बोहाइड्रेट का चेन अटैच होता है, मतलब ऑलिगोसेकेराइड, ऑलिगोसेकेराइड, इसलिए वो कार्बोहाइड्रेट का चेन अटैच होता है। तो उसको जब प्रोटीन के साथ कार्बोहाइड्रेट अटैच हो गया उसको हम ग्लाइकोप्रोटीन बोल दिए, और लिपिड के साथ कार्बोहाइड्रेट अटैच हो गया, कार्बोहाइड्रेट का चेन अटैच हो गया, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, ग्लाइकोलिपिड बोल देते हैं। जैसे देखो यहाँ पे लिपिड के साथ कार्बोहाइड्रेट का चेन अटैच है, इसको हम क्या बोल दिए, ग्लाइकोलिपिड बोल दिए। प्रोटीन के साथ अरेंज है तो क्या बोल दिए, ग्लाइकोप्रोटीन बोल दिए। तो ये आउटसाइड the cell में क्या होता है, ग्लाइकोप्रोटीन पाया जाता है। वही इनसाइड पेरिफेरल प्रोटीन का बात करें, यहाँ पे डायग्राम में नहीं दिया दिखाया गया है, बट सुनो ये जो इनसाइड the cell की तरफ जो पेरिफेरल प्रोटीन होती है, इस प्रोटीन में क्या होता है, कुछ स्पेशल टाइप का हेलिकल प्रोटीन पाया जाता है जिसको स्पेक्ट्रिन के नाम से जाना जाता है। समझ में आ रही है? मेम्ब्रेन का जो स्ट्रक्चर है आपको समझ में आ रही है, क्लियर है अभी तक मैंने जो भी बताया?
चलो फॉस्फोलिपिड बायलेयर देख लिया। अब देखो लिपिड बायलेयर में आपको एक चीज और दिख रही होगी, स्पेशल टाइप का लिपिड दिख रहा है। ये तो फॉस्फोलिपिड है, ये तो आपको फॉस्फोलिपिड दिख रही है, ये जितने भी है सब फॉस्फोलिपिड है। एक स्पेशल टाइप की लिपिड दिख रही होगी, जैसे ये वाली है, यहाँ है, यहाँ है और यहाँ है, दिख रही है, ये कोलेस्ट्रॉल है। ये भी एक स्पेशल टाइप के लिपिड है जो यूकैरियोटिक सेल के मेम्ब्रेन में पाया जाता है। ये क्या है? कोलेस्ट्रॉल है। ये भी टाइप ऑफ लिपिड है जो कि फॉस्फोलिपिड से ज्यादा रिजिड होता है, फॉस्फोलिपिड से ज्यादा रिजिड होता है, तो ये मेम्ब्रेन को स्टेबिलिटी देने प्रोवाइड करने का काम करता है। बट आप बोले, अब आप बोलोगे सर आप बोल रहे हो यूकैरियोट में, तो फिर प्रोकैरियोट में क्या होता है? तो बच्चों प्रोकैरियोट में कोलेस्ट्रॉल एब्सेंट होता है। कोलेस्ट्रॉल की जगह पे इसमें क्या हेपनॉइड प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है? हेपनॉइड प्रेजेंट होता है, जिसको हम केमिकल नेम पेंटासाइक्लिक स्टेरॉल के नाम से भी जानते हैं, जो कि प्रोकैरियोटिक सेल को स्टेबिलिटी प्रदान करता है। समझ में आ रही है स्ट्रक्चर? अब हम सबसे पहले, वैसे तो पढ़, मैंने फॉस्फोलिपिड लिख रखा है, बट मैं सबसे पहले आपको प्रोटीन पढ़ाता हूं, ठीक है। थोड़ा प्रोटीन देखते हैं, उसके बाद प्रोटीन को मैंने यहाँ पे कुछ हैंड रिटन दे रखा है, उससे देख लेते हैं पहले, आपको ज़्यादा समझ में आएगी। थोड़ा राइटिंग जो है आपको, ये मैंने कंप्रेस कंप्रेस किया, उसमें राइटिंग जो है थोड़ा दिख, मतलब कंप्रेस हो गया, इसलिए अच्छी से दिख नहीं रही है, बट मैं समझा रहा हूँ, समझने की कोशिश करना। प्रोटीन है, इसको कार्बोहाइड्रेट ऑल्सो प्रेजेंट होता है आउटर साइड, आउटर साइड वाला प्रोटीन पे हमने अभी देखा था। इसको depending upon the ease of extraction, मतलब कैसे इसको हम बाहर निकाल सकते हैं, इसके बेसिस पे प्रोटीन को हमने दो पार्ट में बांटा। पहला इंटीग्रल और इंट्रिंसिक प्रोटीन, जो कि मेम्ब्रेन के अंदर था, जिसको हम क्या बोलते हैं, इंटीग्रल या इंट्रिंसिक, पेरिफेरल या एक्सट्रिंसिक जो पेरिफेरी में था। तो बताओ पेरिफेरल प्रोटीन जो था लूजली बाइंड था, था कि नहीं था? और integral protein tightly blind bind था। तो इंटीग्रल प्रोटीन का ईज ऑफ अट्रैक्शन कैसे आसानी से नहीं किया जा सकता, जबकि पेरिफेरल प्रोटीन का आसानी से ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन किया जा सकता है। अब बताओ इंटीग्रल प्रोटीन भी हमने दो तरह का देखा था, टोटली बरीड और पार्शियली बरीड। कुछ था जो आधा ही बायलेयर में था, कुछ पूरा बायलेयर बना। जो टोटली बरीड था उसके हम लोगों ने क्या बोला था, ट्रांस ट्रांस मेम्ब्रेन या फिर टनल प्रोटीन या फिर चैनल प्रोटीन। क्यों? क्योंकि ये चैनल का फॉर्मेशन करता है। अब देखो, अब मैं बात करने जा रहा हूं पेरिफेरल प्रोटीन का। पेरिफेरल प्रोटीन जब आउटसाइड ऑफ सेल देखे थे तो आउटसाइड ऑफ सेल में जो पेरिफेरल प्रोटीन था उस पर कार्बोहाइड्रेट का चेन अटैच था, जिसको हम लोगों ने क्या बोल दिया था, ग्लाइकोप्रोटीन बोला था। याद है कि नहीं है? ग्लाइकोप्रोटीन बोला था। अब देखो जो इनसाइड इनसाइड मतलब साइटोप्लाज्म की तरफ की बात करते हैं सेल, उधर जो है पेरिफेरल प्रोटीन में एक इस, ये पेरिफेरल प्रोटीन, इसको मैं पूरा हटाता हूं। अब देखो ये इस पेरिफेरल प्रोटीन था, इसमें एक स्पेशल हेलिकल टाइप की प्रोटीन पाया जाता है जिसको हम स्पेक्ट्रिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्पेक्ट्रिन। यहाँ पे नाम लिखा हुआ है स्पेक्ट्रिन, जो कि टाइप ऑफ एक्सट्रिंसिक प्रोटीन है जो कि साइटोसोलिक फेस में मतलब टुवर्ड साइटोप्लाज्म पाया जाता है। समझ में आ रही है? इसी बात को मैंने अब यहाँ पे थ्योरी में लिख रखा है, आप लोग देख लेना। प्रोटीन, इंटीग्रल और इंट्रिंसिक प्रोटीन, फिर टोटली बरीड, पार्शियली बरीड, ठीक है, उसी का इस पे मतलब बड़ा बड़ा लिख लिख रखा है मैंने थ्योरी में जो भी मैंने बताया। फिर पेरिफेरल, ये पेरिफेरल एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, ठीक है, ये पॉइंट मैं अभी जस्ट आपको कुछ देर बाद समझाता हूं। चलो अब हम लोग देखते हैं लिपिड। क्या देखते हैं? फॉस्फोलिपिड। बताओ जो यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल था, ए सैंडविच मॉडल था, सैंडविच मॉडल ने क्या कहा था? लिपिड बायलेयर होता है। बट यहाँ पे जो सिंगर निकोलसन का fluid mosaic model है, ये क्या बोल रहा है? फॉस्फोलिपिड है। क्या बोल रहा है? फॉस्फोलिपिड है। फॉस्फोलिपिड का फॉर्मेशन कैसे होता है ये बात मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा, अभी लेक्चर लंबा हो जाएगा, ठीक है। चलो, हो सकता है बहुत लोग जो ऑर्गेनिक पढ़ रहे हो जानते हो, टेंथ में अच्छे से ऑर्गेनिक पढ़े हो, थोड़ा बहुत जानते होंगे फॉस्फोलिपिड का फॉर्मेशन कैसे होता है। अभी मैं बात कर रहा हूँ फॉस्फोलिपिड जो है मेन कंस्टिट्यूएंट है, सेल का मेन कंस्टिट्यूएंट है फॉस्फोलिपिड। आप बोलोगे सर आप क्या बोल रहे हो, आपने तो बताया था sixty fifty eight to fifty nine percent जो है प्रोटीन होता है, तो फिर फॉस्फोलिपिड कैसे मेन कंस्टिट्यूएंट हो गया? तो सुनो, जब हमने डायग्राम देखा, बताओ जो है सेल का स्ट्रक्चर जो फॉर्मेशन और cell membrane का जो स्ट्रक्चर फॉर्मेशन हो रहा है, आपको क्या दिख रहा है? मैक्सिमम मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको क्या दिख रहा है? कंटिन्यूअस जो फ्रेम बना रहा है, फ्रेम जो बना रहा है cell membrane का, वो फ्रेम फ्रेम बनाने का काम कौन कर रहा है? फॉस्फोलिपिड कर रहा है। इसलिए फॉस्फोलिपिड क्या है? Main constituent of the cell membrane है। कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है? चलो, कोई कंफ्यूजन नहीं। चलो, तो मैंने लिख रखा है phospholipid is the main component of cell membrane. क्यों? क्योंकि ये क्या करता है? Continuous structural frame of the cell membrane बनाता है। देखो, जब स्टडी किया गया cell membrane पे, तो क्या लिपिड जो है बायलेयर में, ये लिपिड, ये फॉस्फोलिपिड कैसे अरेंज था बायलेयर में, ये बात सैंडविच मॉडल भी बताया था। लिपिड जो है मेम्ब्रेन में कैसे, पोलर हेड कैसे आउटसाइड टुवर्ड्स आउटर साइड था, और हाइड्रोफोबिक टेल जो है कैसे था, इनर पार्ट में था। हम लोगों ने वहां भी देखा था सैंडविच मॉडल में इस बात को। अब बात आती है ये जो ऐसे अरेंजमेंट है ये क्या इंश्योर करता है? ये इंश्योर करता है, देखो मैंने लिख रखा है, This ensure that the non-polar tail of saturated and unsaturated hydrocarbon is protected from the aqueous environment. अब देखो, जब लिपिड, आप फॉस्फोलिपिड के बारे में बताऊंगा आपको, या फिर जो जानते होंगे वह देखोगे, वह अनसेचुरेटेड और सैचुरेटेड दोनों पार्ट है हाइड्रोकार्बन का, इसमें दोनों पार्ट है, इसको एक्वस एनवायरनमेंट से बचा के रखता है। इस तरह का अरेंजमेंट एक्वस एनवायरनमेंट से इसको बचाता है। समझ में आ रही है? Lipid component of membrane mainly consist of polyglyceride. किससे बना हुआ होता है? पॉलीग्लिसराइड, जिसको हम फॉस्फोलिपिड बोलते हैं। Lipid component of membrane, membrane का जो लिपिड कंपोनेंट है किससे बना हुआ होता है? फॉस्फोलिपिड से बना हुआ होता है। और यही फॉस्फोलिपिड जो है क्या करता है? मेम्ब्रेन को फ्लूइडिटी प्रदान करता है। क्या करता है? प्रोवाइड करता है फ्लूइडिटी। यही फॉस्फोलिपिड। ठीक है, जो बात बताने में ऊपर का दोनों मॉडल असफल हो गया था। ठीक है, phospholipid layer provides fluidity to the plasma membrane because phospholipid are rich unsaturated fatty acid. Phospholipid जो है क्या होता है? अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होता है, इसलिए ये क्या करता है? फ्लूइडिटी प्रोवाइड करता है। और क्या होता है? ये लिक्विड नेचर का होता है, इसीलिए भी ये फ्लूइडिटी प्रोवाइड करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। समझ में आया फ्लूइडिटी कहां से प्रोवाइड होती है? फॉस्फोलिपिड लेयर प्रोवाइड करती है। अब देखो लिपिड जो है कैसा होता है नेचर में? क्वासी फ्लूइड नेचर होता है या फिर सेमी फ्लूइड नेचर होता है। क्वासी फ्लूइड नेचर जो लिपिड है ये इनेबल करता है, इंश्योर करता है मूवमेंट ऑफ प्रोटीन। अब बोलोगे मूवमेंट ऑफ प्रोटीन कहाँ? तो ओवरऑल बायलेयर जो लिपिड की फॉस्फोलिपिड की बायलेयर है उसमें मूवमेंट ऑफ प्रोटीन को इंश्योर करता है कौन? Quasi fluid nature. याद रहेगा, पक्की बात है, सबको याद रहेगा, कोई कंफ्यूजन नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। Ability to move within the membrane measured as it fluidity. देखो ये जो प्रोटीन का मूवमेंट ओवरऑल बायलेयर में प्रोटीन का मूवमेंट कितना हो रही है, यही जो है किसमें मेजर होता है? फ्लूइडिटी में हम इसको मेजर करते हैं। मतलब प्रोटीन अपने लिपिड बायलेयर में कितना मूवमेंट कर सकती है, इसी को जो हम मेजर करते हैं यही फ्लूइडिटी कहलाती है। ठीक है, फ्लूइडिटी प्रोवाइड कौन करता है? फॉस्फोलिपिड। आगे बढ़ते हैं, फ्लूइड नेचर ऑफ मेम्ब्रेन जो है और क्या क्या इंपॉर्टेंट फंक्शन करता है, तो इसके ये जो है सेल ग्रोथ में हेल्प करता है, फॉर्मेशन ऑफ इंटरसेलुलर जंक्शन में हेल्प करता है, इंडोसाइटोसिस, सेक्रेशन और सेल डिवीजन में हेल्प करता है। अब मैंने कोलेस्ट्रॉल का बात किया था, वही बात यहां भी लिखी हुई है। देखो cholesterol also present in the plasma membrane, plasma membrane में कोलेस्ट्रॉल भी प्रेजेंट होता है, जो क्या करता है ये फॉस्फोलिपिड से जो मोर रिजिड होता है, ज्यादा रिजिड होता है और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है किसको? प्लाज्मा मेम्ब्रेन को। कोलेस्ट्रॉल एब्सेंट होता है प्रोकैरियोटिक में, ऊपर हमने बात किया था जब डायग्राम देख रहे थे। और इसके बाद कोलेस्ट्रॉल के बदले में प्रोकैरियोटिक सेल में क्या प्रेजेंट होता है? हेप्नोइड प्रेजेंट होता है। और हेप्नोइड को हम क्या बोलते हैं? पेंटासाइक्लिक स्टेरॉल बोलते हैं, जो कि प्रोकैरियोटिक सेल में स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन को। इस तरह से सिंगर निकोलसन का मॉडल खत्म हुआ। और नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे, थोड़ी सी बात और बता रहा हूं जो मैंने वहां छोड़ दिया था, मैंने बोला था थोड़ी देर में करता हूं। देखो ओलिगोसेकेराइड जो है ये मतलब ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन जो है, इसका काम क्या है? ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के आउटर सरफेस पे हम लोगों ने जब डायग्राम देखा था तो आउटर साइड में था, था कि नहीं था? लिपिड के साथ कार्बोहाइड्रेट का चेन जुड़ा हुआ था, हमने क्या बोल दिया? ग्लाइकोलिपिड प्रोटीन के साथ जुड़ा हुआ था, ग्लाइकोप्रोटीन। ये क्या करता है? इसका काम है cell to cell recognition mechanism में हेल्प करना। क्या करता है? Cell to cell recognition mechanism में हेल्प करता है। Cell to cell recognition mechanism को कौन इंश्योर करता है? ये ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन, जो कि outside the cell membrane present होता है। जिसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूं फर्टिलाइजेशन। जब फर्टिलाइजेशन होता है, जिन्होंने पढ़ रखा होगा टेंथ में अच्छे से, उनको पता होगा, नहीं तो हम फिर से पढ़ेंगे, वहां देखेंगे। एग और स्पर्म आपस में पहचानते हैं एक दूसरे को, तो रिकॉग्नाइज कैसे कर लेता है स्पर्म, जो यही एग है इसी के अंदर हमको इंटर करना है, यही सेल के अंदर हमको इंटर इंटर करना है, ये रिकॉग्निशन मैकेनिज्म में हेल्प करता है, ठीक है। इसी तरह से सेल रिकॉग्निशन मैकेनिज्म का ये बेस्ट एग्जाम्पल था। ब्लड एंटीजन भी इसका एग्जाम्पल है। समझ में आ रही है? तो यहाँ पे हम खत्म कर रहे हैं fluid mosaic model को। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे किस चीज को, तो transport through plasma membrane, plasma membrane के थ्रू ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, इस बात को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। और नेक्स्ट लेक्चर में cell membrane खत्म हो जाएगा और फिर हम वैसे आज जितना भी हम लोगों ने पढ़ा इसका नोट्स आपको पीडीएफ के रूप में मैं अपलोड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और कमेंट सेक्शन में भी दे दूंगा, आप लोग डाउनलोड कर लेना और खुद से नोट्स बनाना, ठीक है। समझ में आ रही है बात? और अभी तक जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को, प्लीज सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। आपको मेरी कंटेंट अच्छी लग रही हो, देखो मेरा content completely N C E R T based है, उसी को मैंने तोड़ तोड़ के लिखा है और मैं उसी को आपको समझा रहा हूँ और छोटा छोटा लेक्चर बना रहा हूँ ताकि आप बोर फील ना करो। चलो, thank you, have a nice day. Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलते रहे। Have a nice day.